बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to blue pan kitchen. कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपके लिए चीज़ी Vegi Crepes की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि खाने में बहुत ही डिलीशियस होते हैं और बनाने भी बेहद आसान हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। तो सबसे पहले हम क्रेप्स के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। तो इसके लिए पैन में टू टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे और वन टेबल स्पून इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड कर देंगे और लहसुन को लाइट सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। अब इसमें डाल दूँगी मैं प्याज। तो एक मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक चॉप कर लिया है, ये इसमें ऐड कर देंगे। प्याज को हमने गोल्डन नहीं करना, बल्कि हल्का सा सौते करना है। अब ऐड कर देंगे गाजर। तो एक मीडियम साइज़ की गाजर को मैंने बारीक क्यूब्स में काट लिया है, इसको भी हल्का सा प्याज के साथ ही सौते कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है इनको, सब्जियों का क्रंच बना रहे। अब एक छोटे साइज़ की शिमला मिर्च को बारीक क्यूब्स में काट लिया है, ये भी ऐड कर देंगे और वन टेबल स्पून ग्रेट किया हुआ अदरक ऐड कर देंगे। इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे आलू। तो तीन मीडियम साइज़ के आलू लेकर इनको बॉयल कर लिया है और इनको भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहें तो आलू मैश करके भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर मैश करेंगे आलू तो उसका पेस्ट सा बन जाता है। इस तरह चंकी से आलू जब मुंह में आते हैं तो अच्छे लगते हैं। अब कुछ स्पाइसेस ऐड कर लेते हैं। क्वार्टर टी स्पून हल्दी ऐड करेंगे, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करूँगी, वन टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा ऐड करेंगे, वन टीस्पून ही गरम मसाला ऐड करेंगे। स्पाइसेस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। चाट मसाला वन टीस्पून ऐड करेंगे, बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर देंगे और वन टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। मिला लेंगे और थोड़ा सा और पका लेंगे ताकि मसालों का कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब स्पैचुला की मदद से आलूओं को हल्का हल्का मैश करेंगे ताकि तमाम स्पाइसेस का फ्लेवर आलूओं में अच्छे से आ जाए। इसी दौरान मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। अब लास्ट पे अपनी स्टफिंग को चटपटा सा बनाने के लिए मैं इसमें ऐड करूँगी लेमन का जूस। तो एक अदद लेमन का जूस हम इसके अंदर ऐड कर देंगे, मिला लेंगे। क्रेप्स के लिए बहुत ही ज़बरदस्त सी हमारी स्टफिंग तैयार हो चुकी है। लग रही है ना टेम्पटिंग। इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। लेंगे ब्लेंडर का जग और इसमें ऐड करेंगे एक कप मैदा, हाफ कप दूध और हाफ कप ही इसमें हम पानी के ऐड करेंगे।
एक अदद अंडा ऐड कर देंगे। दही ऐड करेंगे two tablespoon. Two tablespoon ही इसमें ऑयल ऐड कर देंगे। हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और बस इसको कवर करके इसको अच्छे से हमने ब्लेंड कर लेना है। ये देखिए ब्लेंड होके कुछ ये इस तरह का दिखता है। ये देखिए जब मैं इसको उठा के गिरा रही हूँ तो ये इसके साथ जाके मर्च हो जा रहा है, इसकी कोई शेप नहीं आ रही। बस इस तरह की रनिंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब एक तवा या पैन लेंगे, उसे ऑयल से हल्का सा ग्रीस कर लेंगे। अब क्रेप्स का जो बैटर बनाया है ना हमने, उसका एक लेडर फुल हम इसके ऊपर डाल देंगे। ये खुद ही फैलता चला जाएगा। बैटर को आप ऐसे भी फैला सकते हैं, लेकिन आपने इसको प्रेस नहीं करना। अगर आप इसको प्रेस करेंगे तो ये शीट जो है ये टूट जाएगी। अब देखें शीट की जो ऊपर वाली साइड है वो सारी ड्राई हो चुकी है। इसका मतलब है कि ये शीट जो है वो पक चुकी है एक साइड से। अब इसकी हम साइड चेंज करेंगे, बहुत ही केयरफुली चेंज करेंगे क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होती है और बहुत ही आसानी से टूट भी सकती है। इसलिए बहुत ही एहतियात के साथ इसकी साइड चेंज करेंगे और दूसरी साइड से भी इसको हल्का सा पका लेंगे। ये देखिए जी हमारी क्रैप की शीट जो है बहुत ही आसानी से पक चुकी है। इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और ऐसे ही मैं आपको एक और शीट बना के दिखाती हूँ। ये क्रेप्स बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप इसे सुबह नाश्ते में बनाएं या आप टी टाइम स्नैक्स के तौर पर खाएं या फिर बच्चों की बर्थडे पार्टी में बनाएं। बहुत ही मज़ा आएगा आपको ये खाकर। आप बच्चों को स्कूल लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। ये देखिए जी हमारी ये शीट भी तैयार हो गई है। अब हम इसे असेंबल कर लेते हैं। अब एक प्याली में टू टेबलस्पून मैदा लेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका थिक सा पेस्ट बना लेंगे। ये पेस्ट हम क्रेप्स की शीट को लॉक करने के लिए यूज़ करेंगे। अब हम एक अदद शीट ले लेंगे। जो हमने वेजिटेबल की स्टफिंग तैयार की थी ना, वो हम इसके ऊपर रखेंगे। जितनी आपको पसंद हो आप उतनी इसमें ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। अब इसको चीज़ी फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें मोज़रेला चीज़ यूज़ करूँगी। आप इसमें कोई सी भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। अब सेंटर में स्टफिंग रखेंगे और शीट को एक साइड से हम फोल्ड कर देंगे। इसको सील करने के लिए मैदे का पेस्ट लगाएंगे और दूसरी साइड से भी इसको फोल्ड कर देंगे। अब दोनों साइडों पे भी मैदे का पेस्ट लगाकर इसे ऊपर की तरफ फोल्ड कर देंगे और हाथ से प्रेस कर देंगे ताकि अच्छे से सील हो जाए। ये देखिए हमारा क्रेप्स बनकर रेडी हो चुका है। मैं आपको दूसरा बनाकर भी दिखा देती हूँ। ये क्रेप्स खाने में जितने टेस्टी होते हैं, बनाने भी उतने ही आसान है, झटपट से बन जाते हैं। ज़रूर बनाइएगा और फीडबैक में बताइएगा कि आपके क्रेप्स कैसे बने। ये देखिए मैंने ऐसे सारे बना लूँगी और अब हम इसको फ्राई करेंगे। पैन में टू टेबलस्पून ऑयल का ऐड करेंगे और जिस साइड से हमने क्रेप्स को लॉक किया है वो वाली साइड नीचे रख देंगे और एक तरफ से गोल्डन कलर आने तक हम इसको फ्राई करेंगे।
ऐसे हिलाते जाएं ताकि ऑयल जो है वो इक्वली हर जगह पे लग जाए। ये देखें, अब इसकी साइड चेंज कर लेंगे। देखिए कितना खूबसूरत कलर आया है। ऐसे ही हम दूसरी साइड से भी इसको कलर दे लेंगे। क्रेप्स की शीट भी पकी हुई है और वेजिटेबल भी जो है वो पकी हुई हैं, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा इनको पकाने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए जी, हमारे बहुत ही मज़े के चीज़ी veg crepes जो हैं बनकर रेडी हो चुके हैं। अब हम इन्हें सर्व कर लेते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही मज़े के बनते हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब मैं आपको एक काट के दिखाती हूँ कि ये अंदर से कैसे दिखते हैं। ये देखिए कितने ज़बरदस्त बने हैं। आ गया ना मुंह में पानी। जल्दी से जाइए और बनाइए, मज़े कीजिए और मज़े करवाइए। खुश रहें, आबाद रहें, दुआओं में याद रखें। मिलते हैं नेक्स्ट मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।